नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इंडिया न्यूज में। मैं हूं आपके साथ कशिश पांडे। राखी सावंत और आदिल खान के रिश्ते ने एक समय पर काफी सुर्खियां बटोरी थी। शादी होने के कई महीने बाद दोनों के रिश्ते का खुलासा हुआ था। पहले तो आदिल इस रिश्ते से इनकार कर रहे थे, हालांकि बाद में उन्होंने खुद भी कबूल कर लिया कि उन्होंने राखी से शादी की है। रिश्ते के जगजाहिर होने के बाद दोनों अक्सर एक साथ दिखे जाते हैं। जी हां, दोनों को साथ में स्पॉट किया जाता था। हालांकि बाद में पति के खिलाफ एक्ट्रेस ने पुलिस में शिकायत दर्ज कराई। जी हां, जिसके बाद से पुलिस ने आदिल को गिरफ्तार कर लिया गया। अब राखी का कहना है कि जेल से उन्हें आदिल का फोन आया है। राखी सावंत का एक वीडियो विरल भयानी ने शेयर किया है, जिसमें वो पेपराजी से बात करते हुए नजर आ रही हैं। वो कह रही हैं कि आदिल ने उन्हें फोन किया और माफी मांगी है। राखी ने आदिल से कहा कि उन्होंने उनकी जिंदगी बर्बाद कर दी है। राखी ने पेपराजी से ये भी कहा कि अब दोबारा भरोसा नहीं है, वो डर गई हैं। राखी का कहना है कि जब आदिल ने उन्हें फोन किया तो उन्होंने आदिल से कहा कि वो जेल से बाहर आए और उन्हें तलाक दें। हालांकि आदिल ने उनसे माफी मांगी और कहा कि वो तलाक नहीं दे सकते। राखी ने ये भी कहा कि अगर अब उन्होंने माफ कर दिया तो उनकी जिंदगी को खतरा होगा। राखी की इन बातों से साफ है कि वो आदिल को माफ नहीं करेंगी और वो तलाक भी लेना चाहती हैं। तो आपको बता दें, उन्होंने पति पर घरेलू हिंसा, धोखा देने और उनके पैसे हड़पने का आरोप लगाया था, जिसके बाद पुलिस ने आदिल को गिरफ्तार कर लिया था। बहरहाल राखी अक्सर ही सुर्खियों में छाई रहती हैं और पेपराजी से बात करते हुए उनके वीडियो आए दिन सोशल मीडिया पर सामने आते रहते हैं और वायरल होते रहते हैं। तो आपको बता दें, कुछ समय पहले उन्होंने दुबई में एक्टिंग एकेडमी चालू की है। तो इसी तरह की तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिए इंडिया न्यूज के साथ।